एलो फ्रेंट्स, आज मैं इडली बर्गर बनाने जा रही हूँ, जिसके लिए मुझी सूची चाहिए एक बार, और इसमें मैं इंस्टेंट इडली मिक्स दो सर्विंग स्पून डालूंगी, और दो बड़े चमच दही, इन सब को मैं अच्छे से ठोल दूंगी, थोड़ा थ पाने डाल कर, थोड़ा सा इंस्टेंट मिक्स करने से इडली बहुत अच्छी बनती है, थोड़ा सा हम इसमें नमक डालेंगे, और अच्छे से मिक्स कर देंगे, अब हम इसको एक घंटे के लिए रैस्ट करने के लिए रखतेंगे, इतली का बैटर रेडी होगी है, अच्छे से, अब हम ऐसी कटोरिया लेंगे, इनको ग्रीस कर लेंगे पहले से, और एटली कुकर में मैंने पानी गरम होने के लिए रख दिया है, बैटर हम पूरा नहीं भरेंगे, आदे से कम करेंगे, अब इनको मैं स्टीम करने के लिए रख दोगी, बर्गर के स्टफिंग बनाने के लिए हमको चाहिए, एक प्यास, पुड़ी सी शिम्ला मिर्च, आदी गाजर, पुड़ी सी बंधगोवी, अरा धनिया, अद्रक और हरी मिर्च, और मैंने चार अलू हैं उबलेवे, जो कि मैश कर लिए है, थोड़ा सा रिफाइन चाहिए, एक सर्विंग स्पूर, और इसके लिए हमें चाहिए, स्वादानुसान नमक, मिर्च, आदा चमच हल्दी, एक चमच चाट मसाला, और आदा चमच जीरा भुना हुआ, अब कडाई में रिफाइन डालेंगे, इसमें प्याज डालेंगे, ठोड़ा में रखके टोशक जाने में में जात आगा दो योन पेसे, विएक स्पीमर्व में, रज और भादा रिफादस, इसला dressing करूदी, और रिफादस, प्याधर विएल, इसलादस को इसमेंगे, हुआज पाल IP Patrol है, जो आइए हमें, स स्लुख के आज खरण का भीश, देखिए अल्किल के गुलाबी हो गया है, अब हम इसमें गाजा डाल देंगे जापी के गोवली हो आ पर के लूसे प्लाबी हो पाट प्लाबी, अलार घर टेंगे गर्ट किल देंगे आपके वी नमक, वेच, हल्दी और चाथ मसाला है, ये सब डाल देंगे तीरा फुना हुआ हादा चमच है, अब ये मैश किये वे हादू इसमें फिक्स करते के, मैं इसमें एक सर्विंग स्पून्स और मिक्स करूंगी, आप्शनल है आप करना चाहे तो करें, नहीं तो नहीं करें, इन सब को अच्छे से मिक्स कर लें, अच्छे से मिक्स हो गया है, अब हम इसमें हरा धनिया मिक्स करतेंगे, इस बंद कर देंगे, अब इससे एक प्रेट में निकाल लेंगे, ठंडा होने के लिए रख देंगे, इत्ली कर खूलते हैं, इसमें देखते हैं, इत्ली तैयार होए हमारे, इत्ली तैयार होई है, अब हम इनको सब को बाहर निकाल लेंगे, यसरक देखते हैं, इत्ली थीतली के देखते हैं, अब हम इसको बीच में से कट कर लेंगे, इस तरीके से सब इत्ली को बीच में से कट कर लेंगे, जब मत से ही जब में हालू की स्टफिंग बनाई है इस गो स्टफ कर दे जब में सब को स्टफ कर लिया है अब हम इनको पैन में शेकी के पैन गरब हो गया है अब इसमें थोड़ा सा रिपाइन डालेंगे पैन डालने के पाद इसमें थोड़ी सी राई डालेंगे और थोड़ा सा कड़ी बता है अच्छो हमने यह बर्गर्स कर दिये हैं क्योंको हम एक एक करके इसमें बचलेंगे प्लटने से पहले उपर से थोड़ा थोड़ा रिपाइन डाल देंगे और इनको सब को पलटे के, देखें कितने सुन्दा लगते हैं, ये खाने में भी पहुत टेस्टी लगते हैं, और लाइट भी होते हैं, अब हम गैस बंद कर देंगे, ये दिखें, बर्गर बर्कु तयार है, बहुती लगते हैं, आप जरूर बनाएं, अच्छे लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, थेंक्यू, झालाद करें, ये ये झालाद करें, बहुती लगते हैं, बहुती लगते हैं, अच्छे, उद्चे पर लाइक लाइक करें, झाल झाल